नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak ने जब से एसीएस का पद संभाला है तब से लगातार सुर्खियों में आ रहे हैं। एक तरफ KK Pathak Bihar की बेहाल और बदहाल शिक्षा व्यवस्था को सुधारना चाहते हैं, उसमें हुई तमाम गड़बड़ियों को सही करना चाहते हैं, तो वहीं दूसरी ओर KK Pathak अक्सर अफसरों और टीचर्स के निशाने पर भी नजर आते हैं। KK Pathak आए दिन कुछ ऐसे फरमान जारी करते हैं जिसके बाद शिक्षा विभाग में हड़कंप मचता हुआ नजर आता है। फिर वो शिक्षकों की सैलरी से लेकर उनकी टाइमिंग को लेकर क्यों ना हो, एक बार फिर से KK Pathak सुर्खियों में आ गए हैं और इस बार उनके सुर्खियों में आने की मुख्य वजह वही है जो हमेशा होती है, वेतन कटना यानी कि सैलरी को काट देना। विभाग ने राज्य के सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी और जिला कार्यक्रम पदाधिकारी के अप्रैल में वेतन भुगतान पर रोक लगा दी है। बिहार लोक सेवा आयोग से नियुक्त शिक्षक और नियोजित शिक्षकों के समय पर वेतन भुगतान नहीं होने के कारण ये Action विभाग ने लिया है। विभाग के एसीएस KK Pathak के निर्देश पर यह Action लिया गया है। इस संबंध में विभाग के निर्देशक प्रशासन यानी कि सुबोध कुमार चौधरी ने सभी DEO और DPO संस्थापन को मंगलवार को पत्र भेजा है। निदेशक ने मंगलवार को पत्र जारी कर कहा है कि अपर मुख्य सचिव ने बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से टीआरई वन और टीआरई टू के तहत नियुक्त विद्यालय अध्यापकों के वेतन भुगतान के संबंधित कार्य प्रगति की समीक्षा की। समीक्षा के क्रम में सभी जिले के विद्यालय अध्यापकों के वेतन भुगतान की प्रक्रिया अधिकारियों के स्तर से लंबित पाई गई। टीआरआई वन और टीआरआई टू के तहत नियुक्त विद्यालय अध्यापकों के वेतन अविलंब भुगतान करने के लिए अपर मुख्य सचिव के आदेश प्राप्त हैं। साथ ही सभी नियोजित शिक्षकों के मार्च माह के वेतन का भुगतान अभी तक नहीं किया गया है। इसको लेकर भी एसीएस ने कई बार निर्देश दे दिया है। इसके बावजूद विद्यालय अध्यापकों और नियोजित शिक्षकों का टाइम पे वेतन भुगतान नहीं किया गया है। देश में आगे ये भी कहा गया है कि ये विभागीय कार्य को प्रभावित करने और कर्तव्य के प्रति घोर लापरवाही और वरीय पदाधिकारियों के आदेश की अवहेलना को दिखाता है। सभी से 24 घंटे में इन आरोपों के संबंध में स्पष्टीकरण मांगा गया है। स्पष्टीकरण पर निर्णय होने तक इन सभी अप्रैल 2024 का वेतन जो है वो स्थगित कर दिया गया है। तो आप देख सकते हैं कि बिहार में जो शिक्षकों की बहाली हुई है यानी कि बीपीएससी टीआरई वन और टीआरई टू के शिक्षकों को मार्च महीने की सैलरी नहीं मिली है और सैलरी अगर उन्हें नहीं मिली है तो शिक्षा विभाग ने अब इस पर Action लिया है और जितने भी बड़े उच्च अधिकारी हैं उनकी सैलरी जो है वो अप्रैल महीने के डिडक्ट कर दिए गए हैं, यानी कि उनके काट दिए गए हैं। KK Pathak अक्सर शिक्षकों की सैलरी को लेकर पहले ही कह चुके हैं कि उन्हें महीने में सैलरी जो है वो मिलनी चाहिए, क्योंकि शिक्षक काम कर रहे हैं, बच्चों को पढ़ा रहे हैं, हर एक रूल्स को फॉलो कर रहे हैं और उनकी सैलरी टाइम टू टाइम उनके अकाउंट में जानी चाहिए। अब देखना होगा कि KK Pathak के इस Action से अधिकारियों के बीच कौन सा बड़ा हड़कंप मचता है।